ग्रेजुएशन किए हुए लड़के तो दो साल पहले ग्रेजुएशन कर लिए, अभी polytechnic का exam देने आ रहे हैं। उनको ये नहीं पता है कि ग्रेजुएशन के बाद अगर मुझे कोई टेक्निकल कोर्स करना है तो हम एमबीए करेंगे।
चौधरी
अनुराग चौधरी जी कहाँ से हैं?
बाजपट्टी से।
बाजपट्टी से। किस चीज़ को लेकर यहाँ आए थे आज?
exam देने के लिए entranceexex polytechnic का।
किस चीज़ का polytechnic का। क्या सोचे आगे क्या करना है?
सिविल इंजीनियर बनना है।
सिविल इंजीनियर बनना है। सिविल इंजीनियर बनने के लिए कौन सा कोर्स, कौन सा फेवरेट सब्जेक्ट होता है?
सिविल इंजीनियर बनना है आगे polytechnic करेंगे उसके बाद उसके बाद हाँ।
polytechnic करेंगे। साइंस में कितना इंटरेस्ट है?
साइंस में ज़्यादा नहीं बस थोड़ा सा है।
और इंजीनियर बनना है तो साइंस तो होना चाहिए।
हाँ वो तो होना चाहिए।
तो पढ़ाई पे ध्यान देते हैं कि नहीं?
हाँ देते हैं।
अच्छा, आज का जो पेपर है वो कैसा गया?
अच्छा गया है।
अच्छा गया।
हाँ।
क्या लग रहा है इस बार कितना मार्क्स लाएंगे आप?
सिक्सटी सिक्सटी से प्लस आएगा।
सिक्सटी प्लस आएगा, पास हो जाएंगे।
हाँ। हाँ हो जाएंगे।
चलिए कुछ और बच्चे हमारे साथ हैं। क्या नाम है?
ऋषिकेश कुमार।
ऋषिकेश कुमार। और ऋषिकेश कुमार जी कहाँ से हैं?
कुमार नरेश।
कुम्मा नरहा से। अच्छा, क्यों आए थे आज? क्या किस चीज़ को लेकर आए थे?
exam देने आए थे।
exam देने आए थे। कैसा था exam?
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा था। अच्छा, आपका अ, किस अ, क्लास में आप पहले पढ़ते थे?
टेंथ में।
टेंथ में। अच्छा, टेंथ का तैयारी कैसा था? exam जब दिए तो उस समय मार्क्स क्या आया था?
ठीक है।
ठीक आया था।
ये
अच्छा, आगे क्या सपना है?
नहीं कुछ सोच।
अभी कुछ सोचा ही नहीं है।
जो बच्चा कुछ बनना चाहता है और उनके अंदर एबिलिटी है कुछ बनने की, तो मेरी, मेरा पूरा सहयोग पिछले साढ़े तीन साल से Sitamarhi के student को मिलता रहा है और आगे भी मिलता रहेगा, क्योंकि सत्ताईस सौ बच्चे ऑलरेडी हमारे पढ़ रहे हैं किसी न किसी कोर्स में। इस बार भी हमारा सात सौ बच्चों का भेजने का प्लान है किसी अच्छे कोर्स में, अच्छे College में भेजने का। इसी का प्रयास है कि लगभग मैं विगत तीन महीने में ये मेरा नौवां एग्जामिनेशन हो रहा है polytechnic का या डिफरेंट डिफरेंट कोर्स का। परसों फिर मेरा एग्जामिनेशन होगा बच्चे का। परसों ज़्यादा की मात्रा में बच्चे आएंगे, लगभग डेढ़ सौ बच्चे आएंगे। तो देखिए क्या होता है। लेकिन College जो भी हैं वो Bihar सरकार के जो गाइडलाइन में फिट बैठते हैं, NAAC, N B A, N I R F के रैंकिंग के College होते हैं, वो College Bihar के अंदर तो है ही, है ही नहीं, Bihar के बाहर हैं। कुछ राजस्थान में है, कुछ पंजाब में है, कुछ यूपी में है, कुछ महाराष्ट्र में है, कुछ चेन्नई में है, मतलब हर जगह लगभग College है। और जो College है NAAC, N B A, N I R F ranking वाले College हैं, और ऐसे College बहुत अच्छे होते हैं। पढ़ाई, खाने की क्वालिटी, सुविधाएं और सबसे लास्ट में placement जो कि हंड्रेड परसेंट वो लोग देती है। इसीलिए Bihar सरकार उसी College को पेमेंट करती है जो NAAC, N B A, N I R F ranking वाले होते हैं। इसी
अच्छा, कौन सा, कौन कौन सा कोर्स आपके पास?
कोर्स हमारे पास में जो टेंथ पास बच्चे हैं उनके लिए polytechnic है, उसमें डिफरेंट डिफरेंट ब्रांच है। जो बच्चा इंटर पास है, अगर उसका स्ट्रीम मैथ है तो उसके लिए बीटेक हो गया, बीएससी एग्रीकल्चर हो गया, बीबीए हो गया, मास कम्युनिकेशन हो गया, बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं। अगर बायो का बच्चा है तो बीएससी नर्सिंग कर सकता है, जीएनएम कर सकता है, बी फार्मा कर सकता है, बैक आके थोड़ा सा बैक आके बीसीए, बीबीए, होटल मैनेजमेंट भी कर सकता है। कॉमर्स वाले बच्चों को हमारा मेन उद्देश्य रहता है कि उनको बीबीए करवाएं, लेकिन जो बच्चा अपना चूज करना चाहता है, वो अपना बदलाव चाहता है, तो उसको होटल मैनेजमेंट, बीबीए, बीसीए में भी एडमिशन हो सकता है। कुछ बच्चे ऐसे हैं हमारे Bihar में, हमारे शिक्षा का स्तर इतना गिरा हुआ है कि ग्रेजुएशन किए हुए लड़के तो दो साल पहले ग्रेजुएशन कर लिए, अभी polytechnic का exam देने आ रहे हैं। उनको ये नहीं पता है कि ग्रेजुएशन के बाद अगर मुझे कोई टेक्निकल कोर्स करना है तो हम एमबीए करेंगे।
तो यही सारा मार्गदर्शन का हम लोग काम करते हैं। बाकी बच्चे का किस्मत, हमारा मेहनत कहाँ तक रंग लाता है देखते हैं।
क्या नाम है बाबू?
शत्रुघ्न कुमार फुलपरास से।
कहाँ से हैं? फुलपरासी से। किस चीज़ का exam था आज?
polytechnic entranceexam.
अच्छा, और क्या करना है आगे?
आगे मैकेनिकल इंजीनियर बन
मैकेनिकल इंजीनियर बनना है। कैसा exam गया आज का?
बहुत अच्छा।
लग रहा है पास कर जाओगे?
जी।
अच्छा, आगे जो सपना सोचे हो मैकेनिकल इंजीनियर बनने के लिए कौन सा पढ़ाई करना पड़ता है पता है?
polytechnic.
polytechnic करना पड़ता है, उसके बाद बीटेक करना है।
उसके बाद बीटेक।
अच्छा, SaveraConsultancy के बारे में आपको कैसे पता चला?
रिंग बांधते हम जब थे मतलब पढ़ने जा रहे थे तो मतलब अथी हुआ था तब मालूम।
अच्छा, कुछ बच्चे और हमारे साथ हैं, उनसे भी जानेंगे। आ, कुछ बच्चियां हैं, क्या नाम है आपका?
निशु कुमारी।
निशु कुमारी, कहाँ से हैं आप?
बतलौरिया से।
अच्छा, आ, किस चीज़ का exam था आज, किस चीज़ का पेपर था?
polytechnic के।
अच्छा, polytechnic का। कैसा उसमें सवाल कैसा पूछा गया था?
परीक्षा भी नहीं दी।
परीक्षा अभी नहीं दिए हैं आप। अच्छा, किस तरीके का तैयारी है आपका, किस क्लास में है आप?
इंटर के परीक्षा दे दी हूँ।
इंटर के परीक्षा आप दे चुके हैं, आगे क्या करना है आप? कुछ तो सपना होगा जो आपने संजोया होगा कि आगे चल के हमको ये बनना है, क्या बनना है?
नहीं, अभी नहीं सोचा।
अभी नहीं सोचे। चलिए सोच लीजिएगा, क्योंकि जो सोचिएगा वही आगे चल के आपको मिलेगा। आ, और भी बच्चे हैं, क्या नाम है बाबू?
प्रिंस कुमार।
प्रिंस कुमार, कहाँ से हैं आप?
परसा से हैं।
परसा से हैं।
जी।
अच्छा, कहाँ आए थे आज?
आज exam देने आए हुए थे।
exam देने आए थे।
जी।
किस चीज़ का exam था आप लोगों का?
polytechnic जी polytechnic जी।
पॉलिटेक-, polytechnic का। अच्छा, polytechnic करके क्या करोगे?
आगे मैं कुछ
अच्छा, तो किस क्लास में पढ़ते हो अभी?
मैट्रिक का exam दिया।
अच्छा, मैट्रिक का exam दे चुके हो। कैसा था आज का पेपर, कैसा था?
बहुत बढ़िया था।
बहुत बढ़िया था। लग रहा है पास कर जाओगे इस बार?
हाँ जी।
अच्छा, कहाँ जाने का मन है, कहाँ जाके पढ़ाई करने का इच्छा है आगे?
आगे
अभी सोचे नहीं हो। गार्जियन है साथ में?
हाँ है साथ में वो।
कहाँ है? अच्छा, ये हैं, इनके पापा जी भी हैं। क्या सपना रखे हैं अपने बेटे को? आपके बेटा तो अभी नहीं सपना सोचे, आप क्या रखे?
जी सपना तो क्या है, यही रखे हैं polytechnic में एडमिशन करवाएँगे इसका और आगे ये जितना अच्छा कर सके वही उम्मीद है इसका।
हम्म। अच्छा, टेंथ में कैसा मार्क्स लाया था?
टेंथ में ठीक ही है।
ठीक ही लाया था। आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम हुआ नवीन कुमार भारती।
अच्छा, नवीन कुमार भारती जी, कहाँ से हैं आप?
हम वहीं परसा से ही हैं।
अच्छा, आप जहाँ आए हैं exam देने, वहाँ के बारे में आपको कैसे पता चला?
वहाँ सर के द्वारा कुछ बातचीत हुई थी और सर बताया कि ढंग का वहाँ पे polytechnic का तैयारी किया जाता है, माध्यम यहाँ है तो वहीं आकर के हम
हम्म। आज का जो पेपर हुआ है, बच्चा से बातचीत हुई है?
जी बातचीत तो अभी नहीं किए हैं।
अभी नहीं किया है।
<laughs> नहीं।
कैसा गया पेपर, कुछ अभी पूछे नहीं है?
अभी नहीं पूछे हैं अभी तो।